नमस्कार, मैं हूं राहुल शर्मा, आप देख रहे हैं SPN9news। स्वागत है आपका हमारे इस खास प्रोग्राम में। आपने मैच के दौरान लोगों को सट्टा लगाते हुए तो खूब देखा होगा। जी हाँ, देखिए सट्टा एक गलत चीज तो है ही, लेकिन सबसे बड़ी बात तो यह है कि जिस तरीके से सट्टा जो है इसका चलन तेजी से बढ़ता जा रहा है। और हैरानी वाली बात तो यह भी है कि सट्टा, आ, खेल में तो लगता ही है, मैच में तो लगता ही है, लेकिन चुनावी, आ, माहौल में भी सट्टा लगाया जाता है। जी हाँ, आज मैं आपको राजस्थान से जुड़ी बड़ी खबर बताऊंगा कि आखिरकार राजस्थान में वो कौन सी जगह है जहां पर सट्टा लगाने के लिए लोगों का हुजूम दिखाई देता है, जहां पर सट्टा लगाने के लिए लोग सुबह से जो है, आ, आना शुरू कर देते हैं और रात तक जो है लोगों का बड़ा अंबार देखने को मिलता है। आखिरकार राजस्थान का satta bazaar क्या कहता है, आज हम आपको बताएंगे। और देखिए, सट्टे की बात हम कर रहे हैं तो जिस तरीके से, अ, अ, ये देखने को मिलता है कि मैच के दौरान तो सट्टा लगता ही है, लेकिन जिस तरीके से चुनाव को लेकर सट्टा लगाया जाता है और जिस तरीके से, आ, बात की जाए सट्टे की, तो किस-, जिस तरह से चुनावों में लोग भारी, अ, भारी संख्या में आते हैं सट्टा लगाने के लिए, ये वाकई में बहुत दिलचस्प बात है। चलिए अब आपको ले चलते हैं राजस्थान और वहां पर हम आपको बताएंगे कि आखिरकार वहां पर कौन सी जगह है जहां पर सट्टा लगाया जाता है और आखिरकार क्यों वहां पर सुबह से शाम तक लोगों की भीड़ दिखाई देती है। और साथ ही साथ हम आपको ये भी बताएंगे कि ये satta bazaar क्या भाव बता रहा है, आखिरकार राजस्थान में किसकी जीत हो रही है, सट्टे में किसकी, आ, बोली जो है ज्यादा देखने को मिल रही है। तमाम जानकारियां हम आप तक पहुंचाएंगे। देखिए, आपको बता दें राजस्थान में 7 दिसंबर को विधानसभा चुनाव होने वाले हैं। राजस्थान में विधानसभा की कुल 200 सीटें, इन 200 सीटों पर आखिरकार किसका कब्जा होगा, कौन होगा प्रदेश का मुख्यमंत्री, किसके सर सजेगा ताज और कौन रह जाएगा फिसड्डी। और वहीं चुनाव, अ, की अगर हम बात कर लेते हैं तो चुनाव में कहीं ना कहीं यह भी पता चल जाएगा कि आखिरकार कौन है किंग और कौन है, आ, कह सकते हैं कि, अ, विलन। तो यहां पर यह भी देखने को मिलता है। चलिए अब बात कर लेते हैं satta bazaar की। तो देखिए, राजस्थान की राजधानी जयपुर के पश्चिम में मौजूद फलोदी शहर, फलोदी शहर जहां पर चुनावी सट्टा लगता है। और आपको बता दें कि यहाँ पर इसका जो मुख्य बाजार है, मुख्य बाजार में बने चौक पर सुबह 11 बजे से लोग जमा होते हैं और देर रात तक लोगों का मजमा लग जाता है। तो आप सोच सकते हैं कि किस तरीके से इस चुनाव को लोग भी बड़ी गंभीरता से ले रहे हैं। वहीं सट्टा बाजार में जिस तरह की स्थिति देखने को मिल रही है और चुनाव से पहले जिस तरीके से लोग जो है हालातों को देखते हुए प्रदेश में जो माहौल चल रहा है उसको देखते हुए जो सट्टा लगा रहे हैं, ये चीजें अपने आप में बहुत बड़ी बात है। वैसे आपको बता दें कि वैसे सट्टा लगाना कहीं ना कहीं एक गैर कानूनी काम होता है, लेकिन आपको बता दें यहाँ पर सट्टा जो है उसे सामाजिक तौर पर गलत नहीं माना जाता है। वहीं आपको मैं आखिरकार आप बता देता हूं कि आखिरकार satta bazaar में किस पार्टी पर ज्यादा दांव लगाया जा रहा है और क्यों लगाया जा रहा है। देखिए, दरअसल satta bazaar में जो सबसे ज्यादा दांव लग रहा है जिस पार्टी पर, वो है कांग्रेस। दरअसल कांग्रेस पर दांव वहां के लोग इसलिए लगा रहे हैं क्योंकि प्रदेश में कांग्रेस की लहर कहीं ना कहीं दिखाई दे रही है। और सबसे बड़ी बात तो यह है कि अब की बार जिस तरीके से देखने को मिल रहा है कि प्रदेश की जनता वसुंधरा राजे के कामकाज से काफी नाराज है। जिस तरीके से वसुंधरा राजे की जो जुमलेबाजी हुई, वसुंधरा राजे ने जिस तरीके से अपने इन पांच साल के कार्यकाल में लोगों के साथ छला, बेरोजगारों को रोजगार नहीं दिया, युवा वर्ग के लोगों की चिंता नहीं की, किसानों को फायदा नहीं पहुंचाया गया। और सबसे बड़ी बात है, अगर जमीनी हकीकत की हम आपको जानकारी दे दें तो जमीनी हकीकत यही है कि अब की बार प्रदेश की जनता वसुंधरा राजे के खिलाफ काफी नजर आ रही है। अब की बार बदलाव चाह रही है और यहां पर जिस तरह से कांग्रेस का जो पलड़ा है वो भारी होता हुआ नजर आ रहा है, इसे देखते हुए वहां की जनता जो है कांग्रेस पर भारी भाव लगा रही है। और यहां पर यह भी देखने को मिल रहा है कि अगर कांग्रेस की जीत प्रदेश में होती है तो जो सट्टा जो लगा रहे हैं, satta bazaar में जो माहौल, वो तो satta bazaar उछलेगा ही, लेकिन साथ ही साथ उन लोगों को फायदा होगा जो भारी तरीके से जो है सट्टा लगा रहे हैं कांग्रेस पर। और आपको मैं यहां पर बता देता हूं कि आखिरकार satta bazaar जो यहां पर जो लोगों का हुजूम लगता है, जो लोग लगाते हैं और आखिरकार ये लोग जो सट्टा लगवाते हैं, ये आखिरकार इनकी कितनी मंडली होती है और ये किस तरीके से सट्टा लगाते हैं। देखिए, मेरे पास कुछ रिपोर्ट्स हैं, मैं आपको बता देता हूं कि ये लोग जो सट्टा लगाते हैं ये पांच छह श्रेणी के लोग होते हैं और 20 से 22 लोग जो हैं ये लोग सट्टे के कारोबार करते हैं। satta bazaar की अगर हम बात करें तो ये सट्टेबाज अखबार, टीवी चैनल्स और जो आ, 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 कह सकते हैं कि प्रदेश में जो हालात चल रहे हैं उस पर पैनी नजर रखते हैं, क्योंकि उसी के आधार पर यहां पर सट्टा लगाया जाता है और उसी के हिसाब से भाव मोल जो है वो किया जाता है।
और गौर करने वाली बात तो यह है कि जिस तरीके से आ, आ, यहाँ पर इन दिनों जो माहौल बना हुआ है, जिस तरीके से सुबह 11 बजे से लोग जो है यहाँ के मुख्य बाजार जो चौक है वहाँ पर धीरे धीरे इकट्ठा होना शुरू हो जाते हैं और इस कदर इकट्ठे हो जाते हैं कि लोगों का एक बहुत बड़ा हुजूम लग जाता है। मानो ऐसे कि जैसे यहाँ पर कोई बाजार लग रही है, मानो ऐसे कि जैसे यहाँ पर आ, कोई खरीदारी हो रही है। इस तरीके से जो लोगों का हुजूम देखने को मिलता है, जो लोगों की भारी भीड़ देखने को मिलती है, ये वाकई में अपने आप में बहुत बड़ी बात है कि चुनावी आ, आ, कह सकते हैं कि इस चुनावी समय में भी इस तरीके से लोग इस तरह से इसमें सट्टा लगाते हैं। और देखिए आपको मैं यहाँ पर बता देता हूँ कि आखिरकार वजह क्या है कि यहाँ के लोग कांग्रेस पर ज्यादा लगा रहे हैं सट्टा और आखिरकार क्यों यहाँ पर बीजेपी का ग्राफ गिरता हुआ नजर आ रहा है। आपको मैं यहाँ पर बता दूं, देखिए जिस तरीके से कांग्रेस ने प्रदेश में जिस तरह की स्थिति बनाई, सबसे बड़ी बात तो यह है कांग्रेस नेता सचिन पायलट, उन्होंने चुनाव से पहले जिस तरह से कांग्रेस के लिए मजबूती से वो खड़े हुए, जिस तरीके से लोगों से मुलाकात उन्होंने की, उन्होंने फोन कार्यक्रम भी रखा जिसके जरिए उन्होंने जनता से संवाद किया था, जनसभाएं की गई, रैलियां की गई और कहीं ना कहीं एक चीज ये देखने को मिला कि जिस तरीके से लोग सचिन पायलट की तरफ खींचे चले आए, जैसे चुम्बक की तरफ कोई चीज खिला खींचा चला आता है, बिल्कुल वैसे ही यहां पर देखने को मिला कि सचिन पायलट की बातों पर लोगों को विश्वास हुआ, लोग उनकी रैली में आने लगे, लोग जनसभा में आने लगे। गौर करने वाली बात तो है कि जब फोन कार्यक्रम एक आ, जब उन्होंने रखा था जिसमें उन्होंने लोगों की समस्याएं जानी, तो उस दौरान लाखों की तादाद में फोन आए थे। तो आप अंदाजा लगा सकते हैं कि आ, ऐसे ही फोन नहीं आए थे और किस कदर जो है आ, माहौल प्रदेश में बना हुआ है। और आपको हम यहाँ पर देखिए ये भी बता देते हैं कि जिस तरह की जो स्थिति कहीं ना कहीं बताई जा रही है प्रदेश में बीजेपी के हारने की, तो देखिए बीजेपी के हारने की असली वजह खुद प्रदेश की मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे हैं, क्योंकि प्रदेश में जो काम नहीं हुआ, जिन हालातों पर नजर नहीं रखी गई, बेरोजगार सरकार से गुहार लगाते रहे लेकिन सरकार ने उनकी फरियाद नहीं सुनी। युवा वर्ग के लोग सरकार से जो है कह सकते हैं कि अपनी मांगों को लेकर बात करने की कोशिश करते रहे, लेकिन सरकार के पास तो वक्त ही नहीं था। किसान हमेशा से आ, आ, सरकार से यही मांग करते रहे कि उन्हें उनका मुआवजा दिया जाए, उन्हें उनकी आ, परेशानी जो है उसका समाधान निकाल कर दिया जाए, लेकिन सरकार ने तो सुना ही नहीं। वसुंधरा सरकार ने जिस तरीके से अपने कार्यकाल में लापरवाही बरती, शायद सरकार को यह लग रहा था कि अगर इस बार सत्ता में बने हुए तो अगली बार भी सत्ता में बने रहेंगे, और ये भ्रम कहीं ना कहीं नेताओं को लेकर डूब जाता है। चुनाव से पहले एंड टाइम पर जिस तरीके से किसानों के लिए बड़ा कदम उठाया गया, बीते दिनों घोषणा पत्र जारी किया गया जिसमें बेरोजगारों को रोजगार देने की बात की गई और जिस तरीके से युवा वर्ग के लोगों को ध्यान में रख के कदम उठाया। अब यहाँ पर हम सवाल ये करना चाहते हैं और जनता ये जवाब जानना चाहती है कि जब आपकी अभी जो सरकार थी, आपके कार्यकाल में आपने कितने लोगों को रोजगार दे दिया? आप बेरोजगारी की तो बात बहुत करते हैं, आप घोषणा पत्र में दोबारा से बेरोजगारी का मुद्दा लेकर आए हैं, आप दोबारा से युवा वर्ग की बात कर रहे हैं, आपने कितने युवा वर्ग के लोगों को सरकारी नौकरियां दी हैं, आपने कितने बेरोजगारों को रोजगार दे दिया? आप किसानों की बात तो कर रहे हैं और प्रदेश में विकास की बात करते हैं, तो क्या आ, आ, ये नहीं दिखाई देता कि जिस तरीके की घोषणा पत्र जो जारी की गई और उसमें तमाम तरीके के बड़े-बड़े लुभावने वायदे किए गए, आपने विज्ञापनों में देखा होगा कि किस तरीके से आ, आ, कह, कह सकते हैं कि सामान को बेचने के लिए एक अलग-अलग तरीके का फॉर्मूला अपनाया जाता है। विज्ञापनों में तरी तरी तरह तरह के जो है लुभावनी बातों को जो है रखा जाता है जिससे दर्शक उनकी तरफ खींचे चला जाता है। और बिल्कुल यहाँ पर अगर देखा जाए तो बीजेपी ने जो घोषणा पत्र किया है, दी, लागू किया, जो बीजेपी ने घोषणा पत्र जारी किया है, ये कहीं ना कहीं विज्ञापन से कम तो नहीं दिखाई दे रहा, क्योंकि रोजगार की बात की जा रही है, युवा वर्ग की बात की जा रही है। आखिरकार ये कब तक जो है नेता इस तरीके से लोगों को परेशान करते रहेंगे और कब तक जो है ये झूठ के अंगारों पर चलते रहेंगे? क्योंकि देखिए अब जनता भी समझ चुकी समझ चुकी है कि पांच साल बहुत कम नहीं होते, पांच साल बहुत होते। पांच साल में अगर विकास करना चाहती वसुंधरा राजे तो विकास कर सकती थी, रोजगार अगर वो चाहती तो वो रोजगार भी दे सकती थी, युवा वर्ग के लोगों की मदद भी की जा सकती थी। लेकिन वसुंधरा सरकार ने तो काम ही नहीं किया। शायद भ्रम इस बात का था कि सत्ता में है और आगे भी बनी रहेंगी, और जनता का जवाब तो देखिए जिस कदर देखने को मिला, और जनता इतनी भी भोली नहीं होती जितना उसे समझा जाता है। जनता ही जनार्दन होती है और जनता को जिस कदर किनारे कर दिया जाता है, ये चीजें बहुत गलत होती हैं। लेकिन आप हम आपको बता देते जो satta bazaar है वो कांग्रेस को तो जीता ही रहा है, लेकिन प्रदेश में जो हालात देखने को मिल रहे हैं वो यही बता रहे हैं कि अब की बार कांग्रेस के जीतने की संभावनाएं बहुत ज्यादा हैं और अब की बार बीजेपी राजस्थान में चुनाव हारने वाली। अब की बार प्रदेश की मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे को अपनी कुर्सी खाली करनी पड़ सकती है, क्योंकि जिस तरह से जो स्थितियां बनी और जिस तरह से कहीं ना कहीं देखने को मिला कि आ, समय रहते हुए उन्होंने काम नहीं किया। और देखिए एक कहावत भी है जो यहाँ पर कही जाती है कि अब पछतायत होत क्या जब चिड़िया चुग गई खेत। ऐसे में अब वक्त बहुत ज़्यादा आगे निकल चुका है और आ, कहीं ना कहीं चीज़ें जो पानी है वो सर से ऊपर जा चुका है और अब शायद पछताने का मौका भी ना मिले वसुंधरा राजे को। हालांकि कोशिश तो जारी है, एड़ी चोटी का जोर भी लगाया जा रहा है, लेकिन वो कोशिशें अब कहीं ना कहीं विफल साबित होती हैं, क्योंकि देखिए चुनावों से अगर हम बात कर लेते हैं वोटिंग से पहले जो प्रदेश में हालात दिखाई देते हैं, जो स्थितियां दिखाई देती हैं, वो झूठी नहीं होती हैं, क्योंकि वो उनको गलत नहीं ठहराया जा सकता। जमीनी स्तर पर जिस तरह से लोगों की राय होती है, बहुत से लोगों का यही कहना है कि वसुंधरा सरकार को हटाना है और अब की बार नई सरकार लाना है। तो ये नारा जो है जिस तरह से दिया जा रहा है और जिस तरह से कांग्रेस का पलड़ा कहीं ना कहीं भारी होता हुआ नजर आ रहा है, तो अब की बार कांग्रेस की जीतने की संभावना की अगर हम बात कर लेते तो ये कहना गलत नहीं होगा कि अब की बार राजस्थान में कांग्रेस की सरकार आ सकती है। और अब की बार जो है मुख्यमंत्री की बात करें तो वसुंधरा राजे को तो कुर्सी खाली करनी ही पड़ेगी, साथ ही साथ सचिन पायलट की फैन फॉलोइंग जिस कदर देखने को मिल रही है, जिस कदर लोग उन्हें एक अच्छे नेता के तौर पर, एक अच्छे मुख्यमंत्री के तौर पर देख रहे, तो शायद सचिन पायलट जो है वो अब की बार राजस्थान के मुख्यमंत्री बने। और जनता देखिए क्या फैसला लेती है, ये तो चुनावों के बाद पता चलेगा। और देखिए अब सबकी निगाहें जो हैं वो लगी हुई हैं सात दिसंबर पर। जी हाँ, क्योंकि सात दिसंबर वो दिन जब चुनाव होंगे और 11 दिसंबर वो दिन जब वोटिंग के नतीजे आएंगे और 11 दिसंबर को सब साफ हो जाएगा कि आखिरकार सरकार की कितनी लापरवाही थी और कितना काम, आ, कितनी रैलियां कांग्रेस ने की। तो तमाम चीजें जो है वो कहीं ना कहीं 11 दिसंबर को पूरी तरीके से क्लियर हो जाएंगी, पूरी तरीके से साफ हो जाएंगी। और जैसे कि आपको बता दें कि जो माहौल चल रहा है और कहीं ना कहीं जो स्थितियां देखने को मिल रही हैं वो वाकई में बहुत हैरान करने वाली बात है। वैसे आपको बता दें कि एक अलग जो है जो स्थिति बनी हुई है और कहीं ना कहीं आ, आ, पूरे प्रदेश की अगर बात हम करते हैं तो आ, ये आ, देखने को मिलता है कि बीजेपी बड़े बड़े नारे दे रही है। पीएम मोदी आ, जो है राजस्थान गए थे और राजनाथ सिंह राजस्थान पहुंचे थे, यानी बीजेपी अपने दिग्गज नेताओं को मैदान में उतारा था उसने, यानी कि पार्टी के प्रचार प्रसार के लिए। लेकिन सवाल तो ये है कि क्या आप पार्टी के प्रचार प्रसार के लिए नेताओं को जमीनी स्तर पर उतार देते हैं, लेकिन क्या आपका फर्ज ये नहीं बनता कि आप उसी जमीनी स्तर पर काम करें? क्या आपका फर्ज ये नहीं बनता कि आप उन गरीब जनता की तरफ ध्यान दें जिन्हें आपकी जरूरत है? क्या आपका फर्ज ये नहीं बनता कि आप उन बेरोजगारों को रोजगार दें जिसने, जिन बेरोजगारों ने आपको वोट दिया है? क्या आपका फर्ज नहीं बनता कि आप युवा वर्ग के लोगों को सरकारी नौकरियां दिलवाएं जो लोग आ, वेट कर रहे हैं नौकरियों का? तो ऐसे में जो लापरवाही सरकार ने बरती है, ये चीजें कहीं ना कहीं सरकार पर बहुत भारी पड़ने वाली है। तो फिलहाल के लिए इजाजत दीजिए, नमस्कार।